नमस्कार, फल्म इपीट में आपका स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ क्रतिका दिपिका पादुकोन ने रिलीज किया छपा का पहला लग आज से शिरू होगी मेगना गुलजार की इस फल्म की शूटिंग पिशले साल दिपिका पादुकोन ने फल्म पादमावत के जरिये बॉक्स ओफिस पर खूब धमाल मचाया था इस फल्म ने बॉक्स ओफिस पर आसानी से 300 करोड का आकड़ा पार कर लिया था पादमावत के बाद हर किसी को उनके नए प्रोजेक्ट का बेसबरी से इंतिजार था कुछ महीने पहले ही डिपिका ने अनौन्स किया कि या वो एक वुमन सेंट्रिक फल्म छपा के लिए मेगना गुलजार के साथ हाथ मिला रही है बता दिकी मेगना के इस वल्म की कहानी एसिट सर्वाइवर लक्ष्मी अगरवाल की जिन्दगी पर बेस्ड है डिपिका ने कुछ देर पहले ही इस वल्म का पहला लुक जारी कर दिया है सामने आए इस लुक में दिपिका के लुक को देखकर साफ पता चल रहा है कि आखर लक्ष्मी ने अपने सिंदगी में आने वाली दिक्तों का कैसे हसकर सामना किया है बता दे कि फल्म चापा की शूटिंग आज से शुरू होने वाली है और इस फल्म में दिपिका के अलावा विक्रांत मैसी महतपून भूमिका में दिखाई देंगे चापा के फर्स लुक के साथ ही दिपिका ने इस बात को भी अनाउंस कर दिया है कि ये फल्म अगले साल 10 जनवरी को रुलीज होगी आपको बता दे कि चापा के पहले लुक को अपने ट्विटर अकाउंट पर दिपिका ने शियर किया है और साथ ही कैप्शन में लिखा है एक करदार जो की मेरे साथ हमेशा रहेगा मालती दिपिका के इस काप्शन से अंदाजा लगाया जा रहा है कि फल्म छपाक में दिपिका के करदार का नाम मालती होगा बात की जाए लक्षमी की तो आपको बता दे कि 15 साल की उम्र में उन पर एक शक्स ने एसेट से हमला कर दिया था क्योंकि उन्होंने उस शक्स के साथ शादी करने से मना किया था इस घटना ने ना सर्फ लक्षमी को और भी मजबूत बना दिया बलकि उन्होंने टॉप सेल एसेट नाम की संस्था बना कर एसेट से होने वाले हमलो और उनकी बिक्री के खिलाफ जम कर आवाज उठाई है फिलाल कमेंट बॉक्स में आप हमें ये जरूर बताएं कि आपको दिपिका का छपाक लुक कैसा लगा फिलाल इस वीडियों बसतना ही लेकिन आप हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा